Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो लेक्चर में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे the decline of Indian textiles. देखिए, हम देख रहे हैं कि किस तरह से इंडियन टेक्सटाइल, कितना ग्लोरियस टेक्सटाइल इंडस्ट्री था इंडियन पूरा टेक्सटाइल सेक्टर। पिछले वीडियो तक मैंने आपको वही बताया, ठीक है। हमारे Weavers कौन, लास्ट वीडियो लेक्चर में हमने ये डिस्कस किया था who were the Weavers. जो Weavers थे तो उनके द्वारा जो बनाया गया प्रोडक्ट होता था उसकी all over the world demand होती थी और वो किस तरह से बनाते थे, सारी चीजें हमने डिस्कस करी है। अब अभी हमें ये देखना है कि कॉलोनियल पीरियड में क्या होता है इंडियन टेक्सटाइल का। ये जो हम ग्लोरी देख रहे हैं इंडियन टेक्सटाइल की, क्या वो ग्लोरी सेम रहती है, डिक्लाइन होती है? तो आप बोलोगे हाँ डिक्लाइन होती है, क्यों? क्योंकि टॉपिक में लिखा है। तो जी हाँ, हम वही देखने वाले कि किन कारणों से कॉलोनियल पीरियड में हमारा जो टेक्सटाइल सेक्टर है वो डिक्लाइन होता है। फाइन, तो this is going to be our topic और इस वीडियो लेक्चर में हम कॉम्प्रिहेंसिवली इन सारी चीजों को पढ़ने वाले हैं। ओके, देखिए क्या है, development of textile industries in Britain. आया समझ में कि क्या होता है, धीरे धीरे टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज डेवलप होने लगती है। कहां डेवलप होने लगती है टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज? ब्रिटेन में। मतलब हमारे यहां तो Weavers हाथ से चरखा चला रहे हैं, तकली चला रहे हैं और फिर क्या कर रहे हैं, फिर धागा कपड़ा ये सारी चीजें बनाते थे। वहां पे ब्रिटेन में इंडस्ट्रियलाइजेशन होता है, मतलब वहां पे मॉडर्न इंडस्ट्रीज। बताया था पिछले वीडियो में कि इंडियन टेक्सटाइल से कंपीट करने के लिए उन्होंने टेक्नोलॉजिकल इनोवेशंस लाके, अ, पावर ड्रिवन टेक्नोलॉजीज ले आए हैं, ठीक है। तो development of textile industries in Britain, Britain में टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज डेवलप होती है, ठीक है। And this affected Indian textile producers, और इसका सीधा इंपैक्ट किसके ऊपर आता है? इंडियन टेक्सटाइल प्रोड्यूसर्स के ऊपर। इंडियन टेक्सटाइल प्रोड्यूसर्स के ऊपर इस चीज का कैसे इंपैक्ट आता होगा, ये आप सोच रहे हैं। जी हाँ, और यही चीज मैं आपको बताने वाला हूं। देखिए, तो development of textile industries in Britain, ठीक है, आ, तो वहां की इंडस्ट्रीज इंडियन टेक्सटाइल प्रोड्यूसर्स को कैसे इफेक्ट करती है ये समझो, ठीक है। तो पहला इंपैक्ट, मतलब पहला तरीका जिससे इंपैक्ट होता है, दो पॉइंट ध्यान रखना है आपको। तो पहला क्या होता है, Indian textiles now had to compete with British textiles. पहले क्या होता था, जैसे आपकी कॉलोनी में एक ही दुकान है बस, तो अब क्या है कि आपकी कॉलोनी के जितने भी लोग हैं उन सभी लोगों को आप क्या कर रहे हो, टॉफी दे रहे हो, ठीक है, मतलब सभी लोगों को टॉफी आप ही बेच रहे हो, ठीक है, चॉकलेट सभी, सभी लोगों को आप ही बेच रहे हो। लेकिन अब क्या होता है, कोई एक और दुकान खोल लेता है, तो अब क्या होगा कि दोनों की दुकान से आधे लोग वहां से खरीद लेंगे, आधे लोग यहां से खरीद लेंगे। अगर समझ में, तो क्या होगा कि आपके कस्टमर, आपके कस्टमर छूट गए, आप अपने प्रोडक्ट्स को अब क्या कर पा रहे हो, बेच नहीं पा रहे हो, आपको कंपटीशन फेस करना पड़ रहा है। वही चीज हुई है, जब सिर्फ इंडियन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज थी तो हमारी धूम थी एक तरह से, ठीक है, सब जगह हम ही कपड़े पहुंचाते थे। अब क्या होता है कि जब ब्रिटेन में टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज डेवलप होती है तो पहला इंपैक्ट ये होता है कि Indian textiles now had to compete with British textiles. अब हमें ब्रिटिश टेक्सटाइल के साथ में क्या करना पड़ता है, कंपीट करना पड़ा था। तो इस कारण से हम कहीं ना कहीं हमने डिक्लाइन को फेस किया। अब आप बोलोगे हमारी तो क्वालिटी अच्छी थी, फिर कैसे डिक्लाइन हो सकता है? तो देखो, क्वालिटी के अलावा भी दूसरे कारण रहे, वो मैं समझाता हूं क्या होता है। Exporting textiles to England also became increasingly difficult, why? ठीक है, ये एक सवाल है। तो इसी कारण से तो हम हमारे जो टेक्सटाइल्स थे उन्हें बहुत कंपटीशन फेस करना पड़ा। क्या होता है यहाँ पे समझना इस चीज को कि ब्रिटेन में जब इंडस्ट्रीज डेवलप होने लगी, ये ब्रिटेन है मान लो अंडे की तरह, ठीक है। अब ब्रिटेन में जब क्या हो रहा है, इंडस्ट्रीज डेवलप हो रही है, तो ब्रिटेन में जब इंडस्ट्रीज डेवलप हुई तो यहाँ के इंडस्ट्रियलिस्ट जितने भी थे, ठीक है, यहाँ पे जितने भी इंडस्ट्रियलिस्ट, ये इंसान है, ठीक है, तो जहाँ यहाँ पे जितने भी इंडस्ट्रियलिस्ट थे, तो इन इंडस्ट्रियलिस्ट ने गवर्नमेंट से, ये गवर्नमेंट है, ठीक, इन इंडस्ट्रियलिस्ट ने गवर्नमेंट से क्या बोला होगा, गवर्नमेंट से बोला होगा कि आप भैया ये इंडिया से जो टेक्सटाइल्स आ रहे हैं, टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स आ रहे हैं, इन्हें देश में लाना बंद करो। क्यों? क्योंकि अगर ये देश में आते रहेंगे तो हम अपना प्रोडक्ट नहीं बेच पाएंगे, हमें घाटा हो रहा है। तो अब गवर्नमेंट को तो अपने यहाँ के लोगों की सुनना पड़ेगी। तो गवर्नमेंट ने टैक्स बैरियर्स लगा दिए, टैक्स बैरियर्स लगा दिए इन द सेंस कि प्रोटेक्शन दे दिया। अब इंडिया से अगर मान लो, ठीक है, ये हमारा प्यारा देश, ठीक है, भारत, तो अब यहां से अगर जैसे क्या जाएगा, यहां से अगर कुछ प्रोडक्ट्स जाएंगे तो वहां की गवर्नमेंट मना बोल देगी कि नहीं आप इंडियन प्रोडक्ट्स को मत लाओ। आ गया ना समझ में? तो इस तरह से क्या होता है कि इससे नुकसान किसको हो रहा है, देखो इन्हें तो सबको फायदा हो रहा था, लेकिन नुकसान ये होगा कि जो इंडियन टेक्सटाइल्स पहले, आ, ब्रिटेन तक, यूरोप तक अपने क्लोथ्स को पहुंचा पाता था, वो नहीं बेचा, आ, पहुंचा पा रहा है, बेच पा रहा है। आया ना समझ में? तो इस तरह से क्या होता है कि दो फ्रंट पे जैसे जैसे ब्रिटेन में इंडस्ट्रीज डेवलप हुई, तो सबसे पहले क्या Indian textiles had now, now had to compete with British textiles. दूसरी चीज क्या है, exporting textiles to England also became increasingly difficult. बहुत मुश्किल हो गया था कि अब हम हमारे प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट कर पाए, ठीक है, ये सारा सब कुछ हुआ। आगे देखो क्या है, English made cotton textile outstayed Indian goods. अब क्या होता था, जो ब्रिटेन में जो गुड्स बन रहे थे, तो ब्रिटेन के गुड्स के चलते हमने हमारा इंटरनेशनल मार्केट, ठीक है, फ्रॉम ट्रेडिशनल इंटरनेशनल मार्केट, तो English made cotton textile outstayed Indian goods from traditional international market. इस चीज को मैं समझाता हूं, देखो आपको, पहले हम हमारे प्रोडक्ट ब्रिटेन को पहुंचाते थे, ठीक है, उसके अलावा हम अफ्रीका में भी अपना प्रोडक्ट पहुंचाते थे, मिडिल ईस्ट में भी अपना प्रोडक्ट पहुंचाते थे, तो हमारी इंडियन टेक्सटाइल वर्ल्ड के अलग-अलग पार्ट्स में जाती थी, ठीक है ना। Those parts were the traditional international market, वो हमारा ट्रेडिशनल इंटरनेशनल मार्केट था, पुराने समय से हम लोगों को कपड़े पहनाते आ रहे हैं वहां पे। लेकिन अब क्या होता है कि ब्रिटेन में इंडस्ट्रीज आ गई है, ब्रिटेन ने अपनी कॉलोनीज बना के रखी है अफ्रीका में कहीं कहीं, जैसे साउथ अफ्रीका, तो अब क्या होगा कि अब हमारे प्रोडक्ट वहां भी बिकने लगेंगे, और सॉरी अब हमारे प्रोडक्ट वहां नहीं बिकेंगे। क्यों? क्योंकि अब ब्रिटेन में जो टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज डेवलप हुई है तो वो लोग उनके प्रोडक्ट वहां बेचने वाले हैं, ठीक है। तो इस तरह से क्या है कि इंडियन टेक्सटाइल ने बहुत सारे एंड पे क्या किया, सफर किया, ठीक है। इसका इंपैक्ट क्या हुआ देखो, इसका इंपैक्ट ये हो गया, जब प्रोडक्ट बिकेगा ही नहीं तो लोग बनाएंगे क्यों, ठीक। तो Weavers जो थे, तो Weavers वर अनएम्प्लॉयड। इंपैक्ट ये हुआ सीधा सा कि जितने भी Weavers थे सारे Weavers अनएम्प्लॉयमेंट फेस करने लगे, अनएम्प्लॉयमेंट को सफर करने लगे, क्योंकि उनका प्रोडक्ट नहीं बिक रहा है, ठीक है। अब ऐसा तो नहीं कि प्रोडक्ट बना बना के खुद ही पहनने लगेंगे, तो बिक नहीं रहा है, नुकसान हो रहा है।
English and European companies stopped buying Indian goods. अब क्या होता है कि जब हमने देखा कि ब्रिटेन में टैक्स बैरियर्स लगा दिया, जैसे ये ब्रिटेन था, ठीक है, ब्रिटेन के इंडस्ट्रियलिस्ट थे, उन्होंने जब अभी मैंने जो पूरी कहानी बताई, उन्होंने गवर्नमेंट से बोला तो गवर्नमेंट ने उनको प्रोटेक्शन के लिए ट्रेड बैरियर। तो अब जो कंपनीज आती थी हमें, जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी आ गई, दूसरी कंपनी आ गई फ्रांस वगैरह की, तो इन कंपनीज ने भी इंडियन टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स को खरीदना बंद कर दिया। क्यों? क्योंकि वो बेच नहीं पा रही थी दूसरे देशों में, अपने देशों में ले जाके बेच नहीं पा रही थी। तो इन सारी चीजों के चलते क्या होता है कि इंडियन टेक्सटाइल डिक्लाइन को फेस करता है, ठीक है। अब देखो क्या है, तो बाय 1830 सिचुएशन बिकम वर्स, ठीक है। 1830 आते आते क्या होता है कि सिचुएशन और खराब हो जाती है। Britain cotton cloth flooded Indian markets. चलो देखो समझना, 1830s के पहले तक ऐसी ये सिचुएशन थी कि हम अब हमारा प्रोडक्ट दूसरे को बेच नहीं पा रहे थे, दूसरे को नहीं बेच पा रहे तो कहां बेचेंगे, अपने ही देश में बेच के काम चला रहे थे। हमारे Weavers सोच रहे थे कि चलो अपने देश में तो बेचें कम से कम। लेकिन 1830s के बाद में सिचुएशन और क्यों बिगड़ जाती है, क्योंकि जो ब्रिटिश कॉटन क्लोथ्स थे, जो कहां बने हैं, ब्रिटेन में बने, मैनचेस्टर में बने हैं, ठीक है, लिवरपूल में बने, तो वो सारे क्लोथ्स अब क्या होंगे, अब इंडिया में आके बिकने लगे हैं। वहां पे जो मशीन मेड क्लोथ थे वो मशीन मेड क्लोथ्स अब इंडिया में आके बिकना चालू हो गए हैं। अब जब वहां से क्लोथ्स इंडिया में आके बिकना चालू हुए, तब क्या हो गया कि इंडियन Weavers ने अपना जो डोमेस्टिक मार्केट था वो भी खो दिया। तो देयर डोमेस्टिक मार्केट कोलैप्स्ड, उनका डोमेस्टिक मार्केट क्या हो गया, खत्म हो गया, उनका डोमेस्टिक मार्केट कोलैप्स हो गया। तो इस, ये एक बड़ा संकट रहा एक तरह से देखने को मिला, तो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम रही है। क्यों? क्योंकि फॉरेन मार्केट भी खो दिया हमने, पूरा जो इंटरनेशनल मार्केट था, बाहर हम, हमारा प्रोडक्ट बेच नहीं पा रहे थे, और हमारे Weavers ने जब वहां से प्रोडक्ट आना चालू हो गया, ब्रिटेन के जो चीप मशीन मेड क्लोथ्स आना चालू हुए, तो उनके चलते क्या हमने हमारा डोमेस्टिक मार्केट भी खो दिया। अगर ना समझ में, तो ये क्लियर हुआ। और उसके बाद में देखो, this affected not only specialist weaver but also spinners. तो अब, अब क्या हो रहा है कि अब हमारे यहां से सभी लोग जो भी पूरी प्रोडक्शन प्रोसेस में जुड़े हुए थे टेक्सटाइल में, Weavers, स्पिनर्स जो धागा वगैरह बनाते थे, सभी लोगों के ऊपर इसका इंपैक्ट पड़ा। अनएम्प्लॉयमेंट और बढ़ता चले गया, तो अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा बढ़ गया, ठीक है, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा बढ़ गया, इंडियन टेक्सटाइल जो है डिक्लाइन होने लगी। अब यहां पे लेकिन क्या है कि एक छोटी सी आशा की किरण दिखी, ठीक है, some rays of hopes were being observed. तो वो क्या थी छोटी सी आशा की किरण, वो मैं बताता हूं आपको। देखो सिचुएशन बहुत खराब हो गई है, हमने हमारा इंटरनेशनल मार्केट खो दिया, हमारा डोमेस्टिक मार्केट भी खो दिया, लेकिन उसमें भी एक छोटी सी आशा की किरण क्या दिखी है वो समझाता हूं। देखो, handloom weaving did not completely die in India. जो हाथ से कपड़ा बनाते थे, एकदम जो हैंडलूम वीविंग होती थी, ठीक है, स्पेशलाइज्ड वीविंग होती थी, वो पूरी तरह से खत्म नहीं हुई इंडिया में। क्यों, वो समझाता हूं। देखो, तो some type of clothes can not be produced by machines. Why, सवाल आपके मन में आएगा। तो कभी-कभी क्या होता है, मशीन जो रहती है वो यूनिफॉर्म प्रोडक्ट बनाएगी। मशीन में क्या आप एक जैसी चीजें बनाते रहो, एक जैसी चीज 1000 बना दोगे एक दिन में, लेकिन जो हाथ से नक्काशी करके एकदम यूनिक प्रोडक्ट बनाया जाता था, ठीक है। अब जैसे एक एग्जांपल देते हैं हम आपको बनारसी साड़ी। तो बनारसी साड़ी की तरह कंट्री में अलग अलग पार्ट में अलग अलग well known localised textile produce किया जाता था, ठीक है, जो हैंडलूम वीविंग हाथ से बनाया जाता, कारीगर अपनी पूरी फैमिली के साथ बैठ के दस दिन में बनाता था वो। तो वो चीज मशीन बना ले ऐसा पॉसिबल नहीं है, मशीन तो मशीन ही है ना, बनाई तो इंसान ने उसे। तो इस तरह से क्या होता है, इस तरह से ये जो हैंडलूम वीविंग वाला सेक्टर था, it did not completely die in India, ठीक है, पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ और उसका एडवांटेज मिला हमें, ठीक है। तो यहाँ पे जो Weavers थोड़े से थे वो क्या है, वो सस्टेन करके पूरी तरह से खत्म नहीं हुए। फिर क्या होता है, अब एक चीज और ये देखो, intricate borders and clothes with traditional woven pattern. तो जो मैंने वही बताया कि जो बहुत नक्काशी की जाती, बारीकी डाली जाती, वो मशीन से नहीं हो सकती थी और इस कारण से उन चीजों की डिमांड सस्टेन रही, सस्टेन रहने के साथ साथ में पूरी तरह से खत्म नहीं हो पाई और ये, ये Weavers सर्वाइव कर गए। फिर उसके बाद में एक और कारण क्या है, क्या एक और, अ, मतलब आशा की किरण देखी गई, तो industries in Britain did not produce very coarse clothes used by the poor people in India. अब क्या होता है कि सोसाइटी में हर सेक्श-, अ, मतलब हर स्ट्रेटा का इंसान होता है, तो जो बहुत गरीब लोग थे वो क्या, वो बहुत हल्का कपड़ा पहनते थे, बहुत एक तरह से रॉ जो रहता था वो कपड़ा पहनते थे, ठीक है, अ, सस्ता वाला मोटा कपड़ा पहनते थे, ठीक है। तो सस्ता वाला जो कपड़ा पहनता था तो मशीन्स वो कपड़ा नहीं बना रही थी वहां पे, ठीक है। मशीन से कह सकते हैं कि, अ, upper middle class, middle class, ठीक है, अपर क्लास के लोगों के लिए जो क्लोथ्स प्रोड्यूस कर रही थी। लेकिन यहाँ पे इंडस्ट्रीज में हम देखेंगे उस समय पे majority of the section was poor, ठीक है, इंडिया में। तो इंडिया में जब majority of the section was poor, तो ब्रिटेन की जो इंडस्ट्रीज है वो उस स्ट्रेटा के लिए क्लोथ्स नहीं प्रोड्यूस कर रही थी। इस कारण से जो कोरस क्लोथ्स होते थे, ठीक है, वो हमारे लोगों के लिए हमारे ही Weavers बना रहे थे, तो हमारे कुछ Weavers ऐसे सस्टेन कर गए। दो चीज बताई, दो चीजें आशा की किरण है ये। तीसरा देखो और क्या है कि जैसे जैसे नेशनलिस्ट मूवमेंट स्प्रेड होता चले गया, ठीक है, नेशनलिस्ट मूवमेंट स्प्रेड होते चले गया, महात्मा गांधी आए तो महात्मा गांधी ने क्या किया, ही, uh, ही boycotted imported textile and, uh, and promoted the use of handspun and hand woven clothes, ठीक है, यहाँ पे प्रम-, uh, प्रमोटेड कर देना, and promoted the use of handspun and hand uh, hand woven clothes. इस चीज को समझना, ठीक है, यहाँ पे लिखने में कुछ गड़बड़ हुई है, इस चीज को लेकिन समझना कि महा-, नेशनलिस्ट मूवमेंट में क्या हुआ, नेशनलिस्ट मूवमेंट के चलते जब महात्मा गांधी आए तो महात्मा गांधी ने क्या किया, उन्होंने सबसे पहले बोला कि हमें बॉयकॉट करना है, ही बॉयकॉटेड दी इंपोर्टेड क्लोथ। तो जो बाहर से आ रहे हैं ब्रिटेन से, उन्होंने बोला कि हम ब्रिटेन को सपोर्ट कर रहे हैं एक तरह से। जैसे आज हमारे लीडर्स क्या बोलते हैं कि चाइना से प्रोडक्ट खरीदोगे आप तो क्या कर रहे हो, चाइना को आप सपोर्ट कर रहे हो, ठीक है, वो हमारे पैसे से ही क्या करेगा, हमें ही डराएगा। तो सबसे पहले आपको उन, उनकी कमर कहां तोड़ना होगी, इकोनॉमिक फ्रंट पे। तो इकोनॉमिक फ्रंट पे महात्मा गांधी ने भी बोला कि we will start boycotting the imported clothes, और उसके बाद में क्या, क्या प्रमोट करना होगा, तो he, he promoted the use of hand spun and hand woven clothes, ठीक है, तो हाथ से बुना गया, हाथ से बनाए गए कपड़ों को प्रमोट किया जाए। तो उसके चलते क्या आता है, हाथ से कौन बनाएगा, Weavers. तो Weavers जो है, तो Weavers को थोड़ी सी एक बूस्ट मिली, एक ग्रोथ मिली। खादी जो है, तो खादी इस समय पे क्या किया गया, प्रमोट किया गया। Khadi became a symbol of nationalism, तो खादी नेशनलिज्म का एक सिंबल बन गया। तो ये सारी चीजें जो हुई, मैंने आपको बताया कि किस तरह से इंडियन कॉटन टेक्सटाइल जो है वो डिक्लाइन होता है पहले, ठीक है, डिक्लाइन होता है, लेकिन वहां पे भी कुछ आशा की किरणें रहती है, वो डिस्कस किए। अब अल्टीमेटली देखो क्या है, तो Industries in Britain hampered the Indian textile sector. ये तो तय है कि वहां पे जब इंडस्ट्रीज आई तो उन इंडस्ट्रीज के आने से इंडिया में जो टेक्सटाइल प्रोडक्शन था उसके ऊपर नुकसान तो हुआ ही हुआ है, ठीक है। It hampered the textile production in India. तो क्या होता है, what happened to the weavers and spinners who lost their livelihood. सवाल ये भी आता है कि जब इतनी बुरी तरह से हम, हमारा जो टेक्सटाइल सेक्टर है वो क्या गया, वो मतलब एक तरह से कह सकते हैं कंपटीशन फेस कर रहा था, तो जो Weavers थे, स्पिनर्स थे, जिन्होंने अपनी लाइवलीहुड खो दी, तो अब देखो पेट तो भरना पड़ेगा। अब वो वीविंग नहीं कर रहे थे तो क्या कर रहे थे, सवाल ये आता है। जैसे बहुत सारे लोग अनएम्प्लॉयड हो गए, अब वो अनएम्प्लॉयड होगा तो लेकिन खा-, ऐसा थोड़ी ना कि ना अभी बोल देंगे अभी हम अनएम्प्लॉयड है तो अभी खाना नहीं खाएंगे आप दो महीने तक, जब तक काम नहीं मिलेगा, खाना तो खाना पड़ेगा ना। तो फिर वो क्या काम कर रहे थे, तो सम बिकेम एग्रीकल्चरल लेबरर्स। अब जमीन नहीं थी तो वो क्या करने लगे, खेतों में बड़े-बड़े किसानों के यहाँ जाके काम करने लगे, प्लांटेशन फील्ड्स पे काम करने लगे, ठीक है। सम माइग्रेटेड टू सिटीज, कुछ लोग शहरों में माइग्रेट कर गए कि शहर में कुछ काम मिल जाए शायद, ठीक है। फिर उसके बाद में क्या है, other wents out of the country to work in plantation in Africa and South Africa, ठीक है। ये फॉरेनर्स बन गए। फॉरेनर्स कैसे बन गए समझाता हूं, ऐसा नहीं कि वो इनकी कोई मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब लग गई थी। कुछ लोगों ने देखा कि भैया वीविंग तो खत्म हो गई, हमारे पास कुछ नहीं बचा है, तो कुछ लोग माइग्रेट कर गए कहां, दूसरे देशों में। अब आप बोलोगे पासपोर्ट बनवाया था तो वो चीज अलग है, माइग्रेट कैसे कर गए, माइग्रेट करने, माइग्रेट, माइग्रेट ऐसे हुए कि उन्हें ले जाया गया, किसके द्वारा, प्लांटर्स के द्वारा। तो जो प्लांटेशन एग्रीकल्चर होता है, जैसे हमने अभी डिस्कस किया इंडिगो, कॉफी वगैरह, तो ये प्लांटेशन एग्रीकल्चर के लिए क्या है, आपको लेबर्स चाहिए रहेंगे जो परमानेंटली वहीं फील्ड पे ले सके। तो Weavers को, बहुत सारे Weavers को कहां ले जाया गया, प्लांटेशंस में ले जाया गया, टी, कॉफी, इन सारे प्लांटेशन फील्ड्स में। तो अफ्रीका, साउथ अमेरिका, यहां ले जाया गया उन्हें, ठीक है। आगे क्या है, some of them found work in newly established cotton mills. ये क्या चीज आ गई यहाँ पे, तो अब देखो क्या है, तो इंडस्ट्रीज सिर्फ ब्रिटेन में ग्रो नहीं हो रही थी ना, इंडिया में भी इंडस्ट्रीज ग्रो हो रही थी। तो कुछ लोगों को कहां काम मिल गया, कुछ Weavers को काम मिल गया जो न्यूली स्टैब्लिश्ड कॉटन मिल्स थी, जो कॉटन मिल्स अभी बन के आना चालू हुई थी, उन कॉटन मिल्स में काम मिलना चालू हो गया कुछ लोगों को। तो अब हम ये देखेंगे कि ये कॉटन मिल्स क्या है, कैसे काम करती थी, कहां से आई कॉटन मिल्स, तो यही सारा चीजें हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। आई होप यहां तक आपको चीजें समझ में आई हैं। किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.